गुलाब दियां पत्तियां तो बने गुलकांद सेतली बहुत फाइदे मन होंदा है एह खान विच काफी सुवाद भी होंदा है इसनों रोज खान नाल गर्मी विच होन वालियां परिशानियां तो बचया जा सकता है गुलाब दियां पंखुडियां दा इस्तेमाल चापन विच भी होंदा है गुलकांद खान विच बहुत मिठी होंदी है इसलिए एह शुगर दे रोगियां नू नहीं खानी चाईदी गुलकांद दी वर्तो करन नाल महलावान नू सेतना जुडियां अपनियां वडियां समसेमा तो भी मुक्ती मिल जांदी है आयुरुवेदिक विच पित दोश कारन पैदा होन वालियां सारियां बीमारियां दे इलाज ली गुलकांद खान दी सला दिती जांदी है गुलकांद विच मजूद कई गुना कारन व्यक्ती नू सुस्ती, खुजली, सरीर दा दर्द, ठकान दे नाल नाल जलन कारन पैदा होन वालियां बीमारियां विच रहत मिल दी है आओ इस वीडियो विच जान दे हाँ इस दे होर फाइदा बारे हुनगाल करते हां इस दे सब तो पहले फाइदे बारे लू तो बचा गुलकांद खान ना सरीर नू ठंडक मिल दी है और जाना इस नू खान लू अते तपदी गर्मी दे कारन होनवालियां परिशानियां तो बचया जा सकदा है इसलिए साननू गुलकांद ता सेवन जरूर करना चाईदा है थकावट अते कम जोरी करे दूर गुलकांद ता डे स्रीर नू ठंडा रखदा है इस थकावट सुस्ती, खुजली, दर्द, आदी, सारियां गर्मी नाल सबंदीत समस्यान नू खतम कर दिन दा है गुलकांद नाल तलियां अते हथेलियां विच होन वाली जलन तो भी राहत मिल दी है कबई दी समस्यानू करे दूर पेट नाल जुडियां परिशानियां जिमें के गैस याग कबज गुलकांद खान नाल एहे बुमारियां दूर हो जान दिया हन इस नाल पोजन वी असानी नाल पाच जानदा है अते पुखवी लगनी शुरू हो जानदी है अते पेट साफ रहनदा है दूर करे मूँ दे छाले कुछ लोका नू गर्मी विच मूँ विच छाले हो जानदे हन जेही हालते विच गुलकांद खान नाल जल्दी अराम मिलदा है इसलिए मूँ दे छाले दूर करन लिसा नू गुलकांद दा सेवन जरूर करना चाहिदा है चेहरे नू बनाए चमकदार गुलकांद स्रीर विच विच टाक्सीन बाहर कडन अते खून दी सफाई करदा है जिस सनाल चेहरे दारांग निकरदा है अते फिंसियां चिट्टे मोक्यां वर्गयां समस्यां तो राहत मिलदी है अक्खा लई फाइदे मांद गर्मी दे मोसें विच अक्खा विच जलन होना आम गाल हुंदी है अक्खा नू ठंड का पैचाउन दे लई अते अक्खा दी रोशनी बदाउन दे ली गुलकांद जरूर खाऊ इसनल स्रीर विच थकावट अते कम जोरी दूर हुंदी है याद शक्ती विच वादा सवेरे शाम दुद दे नाल एक चमच गुलकांद खान ला दिमाग तेज हुंदा है इसनल गुसा भी नहीं हो दा अते तना भी कट रेंदा है जिस कारण सानू चंगी नीद आउंदी है तना नू कट करे गुलाब दियां पंखडियां नू उबाल के इस दा पानी ठंडा करके पी नाल तना विच राहत मिल दी है एह मास पेशियां दी अकड़न नू दूर कर है अदूनिक लाइफस्टाइल यानि की रहन सेंविच तना होना आम गल है पर तना कारण कई तना दिये समस्यमा पैदा होन लग दियां हन अजेहे विच गुलकांद तुहडे नर्वस सिस्टम नू आम करदा है जिस नाल तना काट हूंदा है अते दिमाग शाद रहनदा है जहरी लेपदार्था नू सरीर विचो बाहर कड़ना इस नू खान नाल सरीर विचले जहरी लेपदार्था निकल जान दे हन क्योंकि गुलकांद ती तासीर ठंडी हूंदी है इस नाल सरीर साफ रेंदा है अते जहरी लेपदार्था अकटे नहीं हूंदे सो एसी आज दिसे सबंदी जानकारी होर नविय नम ये वीडियो देखा नितु साड़ यूटूब चैनल नू सब्सक्राइब कार सकते हो अते वीडियो नू वाद वाद शेर अते लाइक कमेंट करो